तो दोस्तों welcome है आप लोग का मेरी एक और बिल्कुल न्यू वीडियो में। तो दोस्तों आप लोगों ने वीडियो के टाइटल और थंबनेल से तो पता लगा ही होगा कि ये जो वीडियो है किस टॉपिक के ऊपर होने वाली है। तो दोस्तों इस वीडियो को शुरू करने से पहले ना मैं आप लोगों से एक सवाल पूछता हूँ। तो दोस्तों वह तो जो स्टूडियो है वो ना किन नॉवेल्स का donghua बनाते हैं? तो दोस्तों एक जो नॉर्मल बंदा होगा वो तो ये जवाब देगा, ज़ाहिर सी बात है जो पॉपुलर donghua है जिसकी स्टोरी लाइन बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। और जो स्टूडियो है वो ये हरकत इसलिए करता है ताकि वो जो donghua है वो बहुत ही ज़्यादा चले, जिस वजह से ना उनका जो donghua है वो बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हो जाएगा और ज़ाहिर सी बात है ज़्यादा पैसे आएंगे। तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको पहले कहा, स्टूडियो उन नॉवेल्स को उठाते जो बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है और बहुत ही ज़्यादा कमाल की है और उनकी स्टोरी लाइन भी बहुत ही ज़्यादा कमाल की है। यहाँ तक तो ये सब कुछ बिल्कुल ठीक चल रहा है, लेकिन मुझे लगता है कि जो स्टूडियो उन नॉवेल्स को इसलिए उठाता है ताकि उनकी स्टोरी लाइन सारी खराब कर दे और जो donghua को अपनी मर्जी से क्रिएट कर दे। तो दोस्तों आप लोग को बहुत ही ज़्यादा अच्छे से पता होगा और मैंने कई वीडियो में पहले ही बताया है, जो एपोथिफ का जो novel है वो बहुत ही ज़्यादा कमाल का है। इसका novel एक दफ़ा बंदा पढ़ लेना बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है, क्योंकि ये जो novel है इसके अंदर जो स्टोरी है वो बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है और हमारे मेन लीड को जिस तरीके से दिखाया गया है, उसकी रिलेशनशिप दिखाया गया है, वो भी बहुत ही ज़्यादा कमाल किया है। लेकिन मुझे लगता है कि जो स्टूडियो असल में ना वो ना लू वोंग से बहुत ही ज़्यादा जेलिस है, क्योंकि जो लू वोंग है इसकी जो बीवी है वो बहुत ही ज़्यादा पटाखा है और स्टूडियो को तो ये कभी मिलने नहीं वाली। इस वजह वो एक एक करके जो लू वोंग की वाइफ है उनको पकड़ के लुढ़काने की तैयारी पकड़ी खड़े हैं। बीच में भी एपोथिफ donghua का जो स्टूडियो उसने बहुत से सीन कट किया और बहुत ही ज़्यादा कमाल के सीन कट किया और बहुत सी जो स्टोरी लाइन उसको ही बदल दिया है। मगर मैंने उस टॉपिक के ऊपर वीडियो नहीं बनाई क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि जो लोग हैं वो ना एपोथिफ के स्टूडियो को हेट करे और एपोथिफ को देखना बंद कर दे, क्योंकि चाहे जो मर्जी इसका novel तो मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आया है। इस जब जब एपोथिफ donghua के अंदर जो सीन कट होते हैं उसके ऊपर मैं वीडियो नहीं बनाता था ताकि जो लोग हैं वो ना हेट ना दे इसको। मगर अब तो जो donghua के जो स्टूडियो उन लोगों ने पकड़ के हद ही पार कर दी यार, एक मेन फीमेल लीड को इन लोगों ने पकड़ के लुढ़का दिया है, ऐसे लुढ़का दी जैसे उसका कोई रोल ही नहीं आगे। तो दोस्तों बहुत से लोगों ने ना एपिसोड 83 तो अच्छे से देख ही ली होगी। जब मैंने भी ये एपिसोड देखी थी ना मैं भी बड़े मजे से देख रहा था शुरुआत में, लेकिन जैसे मैंने Su Ling Yun को अपना सेक्रीफाइस करते हुए देखा तब मैं एक मिनट के लिए वहीं पर रुक गया हूँ और मैंने उसे अपना पॉज के बटन में क्लिक किया और एपिसोड को वहीं पर पॉज कर दिया है और जल्दी से जाके एक दफ़ा फिर से novel खोल के बैठ गया हूँ, क्योंकि उस वक्त मुझे अपने ऊपर शक होने लग गया था कहीं मैंने तो गलत रीड नहीं किया। novel कई दफ़ा पढ़ने के बाद मुझे कंफर्म हो गया नहीं भाई मैंने पहले भी गलत रीड नहीं किया और अब भी गलत रीड नहीं किया, असल में ये जो कमीनापन के ये स्टूडियो वालों ने किया है। तो दोस्तों आप लोगों को मैं पहले एक बात बता दूं, novel के अंदर जो Su Ling Yun है इसका जो रोल है वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ तक कि ये ना लू वोंग की एक बेटी की मदर भी है और एंड में इसकी लू वोंग के साथ शादी भी हो जाती है और ये मेन फीमेल लीड ही है एक तरीके की, बिल्कुल मेन फीमेल लीडर। बाकायदा तौर पर इनकी पूरे तरीके से शादी होती है और एक बेटी भी पैदा होती है। अब मुझे ये समझ नहीं आता जो स्टूडियो वो ऐसा क्यों कर रहा है। इसकी मुझे दो रीजन लगती है। पहली जो रीजन मुझे ये लगती है, असल में ये जो donghua वाले हैं ना, ये ना जो Su Ling Yun का जो करेक्टर है इसको ना हटाना चाहते हैं जैसे मांगा वालों ने किया है। और दूसरी रीजन ये लगती है कि ये ना Su Ling Yun के करेक्टर को ना और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल देना चाहते हैं, क्योंकि आप लोग को बहुत ही ज्यादा अच्छे तरीके से पता होगा Su Ling Yun वो पहली लड़की है जिससे ना लू वोंग खुद ही कहता है कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ, वरना लू वोंग ने ना कभी भी इकरार नहीं किया। वैसे करता तो है मगर पहली बात जो प्यार होता है वो ना लू वोंग को ही होता है Su Ling Yun से। तो इस बात से तो आप लोग बहुत ही ज्यादा अच्छे तरीके से समझ ही गए होंगे कि novel के अंदर कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल है Su Ling Yun का। इस वजह से मैं हर वीडियो में अक्सर आप लोगों को कहता भी रहता हूँ कि यार अगर आप लोगों को किसी भी donghua की स्टोरी जाननी है ना सही मायने में, तो आप लोगों को उसको novel ही रीड करना पड़ेगा, क्योंकि novel के अंदर बिल्कुल रियल और सच स्टोरी बताई जाती है।
donghua वाले के जो स्टूडियो ये अपनी मर्ज़ी से कुछ भी चेंज करते रहते हैं, या तो करेक्टर को बहुत ही ज़्यादा ओवर पावर कर देंगे या तो बहुत ही ज़्यादा बेवकूफ़ या पागल सा कर देंगे, यानी उसकी जो पावर है बिल्कुल खत्म ही कर देंगे। वैसे novel के अंदर तो ऐसा कोई भी सीन नहीं है, मैंने novel अच्छे से रीड किया और novel के एंड तक ना जो Su Ling Yun होती है वो ना हमारे मेन लीड लू फोंग के साथ ही होती है। यहाँ तक कि novel के बीच में ना जो लू फोंग होता है वो ना Su Ling Yun को ना अपने साथ ना अपनी जो हवेली होती है उसमें भी ले जाता है, वो सॉरी मेरा मतलब है अपने मेंशन में ले जाता है और वहाँ पे जाके ना जो लू फोंग होता है वो ना Su Ling Yun की ना कल्टीवेशन करने में हेल्प करता है। ये देख के ना जो Su Ling Yun होती है वो कहती है अपने दिल में, कहते चाहे जो मर्जी हो जाए मैं बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होंगी ताकि मैं हमेशा लू फोंग के साथ ही रह सकूँ। और हम लोग को novel के एंड में ना जो Su Ling Yun होती है उसके हाथ में ना एक बेटी को भी दिखाया जाता है और हमें यह भी बताया जाता है ये जो लड़की है ये ना Su Ling Yun की बेटी है और वो जो लड़की होती है वो ना लू फोंग की दूसरी बेटी होती है। और इसके अलावा ना जो लू फोंग और जो Su Ling Yun होते हैं इनकी शादी भी हो चुकी होती है। इसके अलावा और भी कुछ लड़कियां होती हैं जिनकी लू फोंग के पास शादी होती है और बच्चे भी होते हैं, मगर हम लोग को ना Su Ling Yun को कंफर्म है कि novel के एंड में दिखाया जाता है। अब इस टॉपिक के ऊपर बात कर लेते हैं क्या donghua के अंदर जो Su Ling Yun है इसको हमें रिवाइव होते हुए दिखाया जाएगा। तो दोस्तों इसके जो चांसेस है वो ना 80% चांसेस तो है कम से कम। अब ये मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि चाहे जो मर्जी हो जाए, जब Su Ling Yun की जो बॉडी है ना वो अभी भी सही सलामत पड़ी है और उसकी बॉडी को कुछ भी नहीं हुआ और उसका जो स्पीड का जो पार्ट है वो अब भी लू फोंग की बॉडी के अंदर है। हो सकता है जो लू फोंग है वो ऐसा कोई तरीका निकाल ले आगे जाके जो Su Ling Yun है उसकी जो स्पीड है उसको उसी से रिवाइव कर दे और उसको वापस उसकी बॉडी के अंदर डाल दे, तो यूं जाके जो Su Ling Yun है वो रिवाइव हो जाएगी। मगर जब Su Ling Yun revive हो जाएगी ना तो इसका जो स्टेटस है वो और भी ज़्यादा हाई हो जाएगा, क्योंकि आप लोगों को ये बात तो अच्छे से पता होगी जब Su Ling Yun अपना सेक्रीफाइस कर रही होती है तो उस वक्त ना लू फोंग रोता भी है पकड़ के और लू फोंग को बहुत ही ज़्यादा गुस्सा भी आ जाता है। और donghua के अंदर जब Su Ling Yun अपना सेक्रीफाइस कर देती है लू फोंग के सामने तो अपना जो प्यार है वो भी लू फोंग को शो कर देती है, यानी उसको बता देती है कि वो उससे प्यार करती है। तो अब जाहिर सी बात है अब लू फोंग रिवाइव करने के बाद इतना बेवकूफ़ तो नहीं होगा कि नहीं समझेगा कि Su Ling Yun ने क्यों सेक्रीफाइस किया अपना। उसको पता है कि जो Su Ling Yun है उसने इसलिए अपना सेक्रीफाइस किया क्योंकि वो उससे प्यार करती है। अब बहुत से लोग मुझे ये भी कहेंगे कि यार Su Ling Yun का जो रिवाइव है उसके ऊपर एक वीडियो बनाओ, तो दोस्तों इस टॉपिक के ऊपर मैं कभी वीडियो नहीं बना पाऊंगा क्योंकि ये जो टॉपिक है ये novel के अंदर है ही नहीं, तो इसके ऊपर मैं कैसे वीडियो बनाऊँ। और जो donghua वाले हैं उन लोगों ने ही कांड कर दिया पकड़ के, इस वजह से मैं तो कुछ भी डिसाइड नहीं कर सकता। अब जो डिसाइड करेंगे वो donghua वाले ही करेंगे। अगर मैं अपनी तरफ से बता दूंगा ना तब मैं हो सकता है आगे जाके बात गलत भी हो जाए, और जब मेरी बात गलत हो जाएगी तो बहुत से लोग गाली भी देंगे और कहेंगे इस कमीने को कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं है। लेकिन मुझे ये बात भी बहुत ही ज़्यादा अच्छे से पता है, बहुत से जो लोग हैं वो ना Su Ling Yun के मेरे इतना बहुत ही ज़्यादा बड़े वाले फैन है और वो मुझसे बार बार यही पूछ रहे हैं यार ये जो Su Ling Yun है क्या ये रिवाइव होगी। तो दोस्तों आप लोग novel की जो स्टोरी उसको लेकर चलो, novel के अंदर हंड्रेड परसेंट जो Su Ling Yun है वो रिवाइव होगी। अब बहुत से लोग मुझे कमेंट करके ये भी कहेंगे कहेंगे यार ये जो donghua वाले इतना ज़्यादा कमीनापन क्यों कर रहे हैं, बार बार स्टोरी क्यों चेंज कर रहे हैं। तो दोस्तों मुझे लगता है कि इसकी एक बहुत ही ज़्यादा मेन रीजन ये है कि जो ये जो एपोथिस novel है ना इसका जो सेकंड पार्ट है वो नहीं है, यानी ये जो novel है ना इसका जो novel टू है वो नहीं है। इस वजह से ना जो donghua वाले वो अपनी मर्जी से चेंजिंग कर रहे हैं, क्योंकि जब किसी novel का जो novel टू होता है ना तो उसके अंदर चेंजिंग करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि जो नेक्स्ट novel होता है उसके अंदर जो स्टोरी होती है वो ना पिछले वाले novel के हिसाब से ही चल रही होती है।
मगर जिन novel का एक ही novel होता है ना तो उसके साथ ये कोई भी सिस्टम नहीं होता। जो donghua वाले होते हैं उनको पता होता है कि इसका एक ही novel है और इसके आगे और कोई भी novel नहीं आना, तो वो उसी वजह से ना वो जो पहले वाला novel होता है उसको अपने बाप का माल समझ के उसके अंदर जॉन भी चाहे मर्जी चीज़ चेंज करते रहते हैं। इस वजह से ना मैं चाहता हूँ कि एक जो novel हो ना उसके कम से कम दो पार्ट तो होने ही चाहिए, ताकि जो donghua वाले वो थोड़ा बहुत दब के रहे। लेकिन दोस्तों अब भी मुझे ना एटी परसेंट तो उम्मीद है कि ये जो donghua वाले ये ना जो Su Ling Yun है इसको रिवाइव ज़रूर करेंगे, क्योंकि ये लोग ना शायद थोड़ा बहुत ना जो स्टोरी उसके अंदर जान डालने की कोशिश कर रहे हैं। अब ये हो सकता है कि ये जो जान है ये उल्टी ना पड़ जाए इनके ऊपर। इसके अलावा बहुत से लोग ये भी सोच होंगे यार ये जो लोग होंगे इसकी टोटल आठ बीवी होती है, कि आगे जाके जो बाकी की जो बीवी donghua वाले उसके साथ भी तो यही हरकत नहीं करेंगे। तो दोस्तों मैं आप लोगों को पहले बता दूं, मुझे तो लगता वैसे नहीं कि Su Ling Yun वापस रिवाइव नहीं होगी, हर सूरत में Su Ling Yun भी रिवाइव हो ही जाएगी। और बाकी की जो बीवियों की बात है उसके साथ भी एक ना एक बच्चा तो लू वोंग का हर वाइफ के साथ है। इस वजह से मुझे लगता है कि ये हरकत करना उनके लिए बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि अगर ये थोड़ी बहुत भी ऐसी हरकत करते हैं जो स्टोरी का जो प्लॉट है वो बहुत ही ज़्यादा चेंज होगा, थोड़ा बहुत भी नहीं बहुत ही ज़्यादा चेंज होता है। अगर donghua वाले ना कोई कमीनापन करके किसी एक मेन फीमेल लीड को ज़बरदस्ती पकड़ के लुढ़का देना, तब इससे जो स्टोरी का प्लॉट होता है उसमें बहुत ही ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है। इसके अलावा जो लोगों को जो टेक्निक्स मिलेंगे और बहुत जो स्किल्स आएंगे उनके ऊपर भी बहुत ही ज़्यादा इफेक्ट पड़ेगा और जो स्टोरी होगी ना उसको संभालना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। या फिर जो स्टोरी का जो एंड होगा वो चेंज हो जाएगा, या फिर मेन लीड की जो पावर है वो चेंज हो जाएगी। पहले तो मैं उन भाई लोगों से माफ़ी मांगना चाहूँगा जो मुझे बार बार कह रहे हैं कि यार Su Ling Yun के रिवाइव के ऊपर वीडियो बनाओ। तो दोस्तों आप लोगों को मैंने पहले ही बता दिया कि इस टॉपिक के ऊपर मैं किसी सूरत में वीडियो नहीं बना सकता, क्योंकि ये जो टॉपिक है novel के अंदर नहीं है और novel को तो हम लोग पढ़ ही सकते हैं। अब इसका एक ही तरीका बच गया है कि जो donghua वालों ने जो स्क्रिप्ट लिखी है वो कोई पढ़ ले और वो पढ़ के अगर बता दे फिर जाके हम इसके ऊपर वीडियो बना सकते हैं। या फिर इसका दूसरा रास्ता ये है कि मैं रात के टाइम एक मास्क पहनूं और सीधा donghua का जो स्टूडियो उसके अंदर घुस जाऊँ और वहाँ पे जाके उनकी जो स्क्रिप्ट है उसको पकड़ के रीड कर लूँ, और जब रीड कर लूँ तो मुझे आके पुलिस उठा जाए, वो मुझे दो तीन डंडे मारे और जाके सीधा जेल में फेंक दे। जब मैं जेल से वापस आ जाऊँगा तब इस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाऊंगा, मगर मैं आपकी खातिर ये हरकत बिल्कुल भी नहीं करूँगा क्योंकि इसके लिए बहुत ही ज़्यादा टाइम लग जाएगा। और वैसे भी जो मांगा भाई जो चैनल के लोग हैं वो मुझसे बहुत ही ज़्यादा नाराज़ रहते हैं, क्योंकि मांगा भाई चैनल पर ना अक्सर मैं एक दिन छोड़ के एक दिन वीडियो डालता हूँ और कभी कभार तो दो दिन भी निकल जाते हैं। तो दोस्तों ये जो वीडियो थी ये ना यहीं तक थी। तो दोस्तों मैं जल्दी से जाके मांगा भाई चैनल की वीडियो क्रिएट करता हूँ, कहीं कल फिर छुट्टी ना हो जाए। तो दोस्तों अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी है तो जल्दी फिर इस वीडियो पे एक लाइक मार दो। और हाँ दोस्तों अगर आप लोग और किसी और donghua की इन्फॉर्मेशन जानना चाहते हो तो आप लोग मुझे नीचे कमेंट कर सकते हो। जो भी इन्फॉर्मेशन दूंगा वो मैं novel base दूंगा, donghua देख के नहीं दूंगा। तो दोस्तों इस वजह से अगर आप लोग को इन्फॉर्मेशन ना भी पसंद आए ना तब आप लोग ये समझ लेना ये novel के अंदर लिखा हुआ है। तो दोस्तों अब मैं मिलता हूँ आप लोगों से बिल्कुल एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना अच्छे से ख्याल रखना।